तो दोस्तों, आप वीडियो का टाइटल और थंबनेल देखकर आपने आइडिया लगा दिया होगा आज वीडियो किस चीज़ से रिलेटेड है। तो ऑल इन्फॉर्मेशन अबाउट रूफिंग, जो छत है आपके घर का वो किस तरह से लगाया जाता है, जो कि आप अगर लोहे का स्ट्रक्चर बनाकर छत लगा रहे हैं। पहले भी एक वीडियो इस पर बना है और बहुत सारे कमेंट मुझे इस पर आए हैं कि आपके छत का स्लोप क्या है, आपने ब्लू कलर ही क्यों लिया और आपने कौन सी कंपनी की शीट्स यूज़ की, और साथ साथ आपने जो इसमें लोहे का जो स्ट्रक्चर रहता है जिसमें कि पाइप्स और एंगल और चैनल जो भी रहते हैं वो किस कंपनी के यूज़ किए। बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो सारे क्वेश्चंस के मैं आपको आंसर दूंगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि छत लगाते समय कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान देना चाहिए। पहली वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान देना है। उसमें आपका सबसे पहले रहता है कि आपने जो आपका मिस्त्री है उसका सिलेक्शन करना काफ़ी टफ रहता है। सिलेक्शन ऑफ पाइप्स, आप कौन सी पाइप्स यूज़ कर रहे हैं, किस कंपनी की यूज़ कर रहे हैं, चैनल किस कंपनी का यूज़ कर रहे हैं, मटेरियल जो भी रहता है उसका सिलेक्शन करना सबसे इंपॉर्टेंट रहता है। लोहे का सिलेक्शन के बाद आपको शीट का सिलेक्शन, फिर कलर का सिलेक्शन करना सबसे इंपॉर्टेंट रहता है। और आपका सबसे मेन जो इम्पोर्टेंट बात होती है वो है आपका डिज़ाइन। छत का जो डिज़ाइन है वो अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। हमारे यहाँ अठहत्तर सौ फीट हाइट है तो बर्फ़ गिरती है, इसलिए स्लोप भी ऊंचा रखना पड़ता है और छत का डिज़ाइन इस तरह रखना पड़ता है कि स्नो इससे निकल जाए। और आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, अपने एलिवेशन के हिसाब से। बारिश लगती है तो कम स्लोप रख सकते हैं, अगर बर्फ़ गिरती है तो ज़्यादा स्लोप रखना पड़ेगा। और आपको मैं बाहर के स्ट्रक्चर के बारे में बताता हूँ। जो आप ये देख रहे हैं, इसमें मैंने जो ये गैबल बने हुए हैं, इसमें मैंने ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक शीट का यूज़ किया है, जो आप यहाँ पर भी लगी देख सकते हैं इन गैबल्स में। और उसके बाद जो आप यहाँ पर ये देख रहे हैं वाइट कलर का, इसमें कलर लगा है और ये फेशिया है। ये लोहे की एक मजबूत चादर होती है। मुझे आइडिया नहीं है अभी कितने एम एम की होती है, लेकिन आप अगर जाएंगे तो आप बताएंगे जहाँ से आप परचेज़ करेंगे फेशिया, और आपका मिस्त्री भी आपको ये आइडिया दे देगा। आपको ऑलरेडी पता चल जाएगा कि ये क्या चीज़ है। और ये पूरे, इसे झालर भी कहते हैं, ये पूरे में लगा हुआ है, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी। और अगर मैं ये जो मेरा छत है ये ढाई साल पहले लगा हुआ है, और अगर मैं उस समय की बात करूँ तो अड़तालीस से पचपन के जी लोहा था, इवन की कुछ मुझे बयालीस भी पड़ा है। और इस वक्त जो मैं बात करूँ वो पचासी हो चुका है, इवन की ये डबल ही हो चुका है ऑलमोस्ट। तो दोस्तों, जितनी जल्दी मैं आपको ये सलाह देना चाहूँगा अपने छत का काम कंप्लीट करेंगे उतने आप फ़ायदे में रहेंगे, क्योंकि कंटिन्यू लोहे के जो रेट हैं वो कंटिन्यू बढ़ते जा रहे हैं और चादर भी काफ़ी महंगी होती जा रही है। जो उस समय की अठारह सौ का पीस था वही इस वक्त अट्ठाईस सौ के आसपास पहुंच गया है। तो टाइम ये लगा दें क्योंकि आपका छत डबल भी जा सकता है। उसमें मेरा आठ से दस लाख इसमें लगा है और आपका इस वक्त अठारह से बीस लगेगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हो चुका है इसका जो रेट है लोहे का, क्योंकि इसमें सारा लोहा ही लगा है। जहाँ भी आप देखेंगे ये जो चादर है, इसके नीचे जो स्ट्रक्चर बना है वो भी लोहे का है, ये जो फेशिया है ऑलमोस्ट सब कुछ लोहे का है, जिससे आपकी छत की जो लुक है वो बहुत अच्छी आती है। इस झालर की वजह से, इस फेशिया की वजह से और इन गैबल्स की वजह से। और जो इसमें शीट यूज़ हुई है ये टाटा शीट्स है और अपोलो पाइप्स है और जय भारत की चैनल है जो इसमें यूज़ हुए हैं। मैंने आपको सारे बता दिए जिस कंपनी के मैंने यूज़ किए हैं। आप भी अपने मिस्त्री से सलाह लेकर अपने एलिवेशन के हिसाब से सिलेक्शन कर सकते हैं मटेरियल की, डिज़ाइन की। और अब मैं आपको छत के अंदर ले जाकर सारी बातें बताऊंगा कि अंदर किस किस चीज़ों का ध्यान देना, बाहर से मैंने आपको बता दिया है। और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है कि ये यहाँ पर गटर बने हुए हैं, यहाँ पर गटर बने हुए हैं और जो भी पानी आता है सारा गटर में जाता है और इकट्ठा होकर एक पाइप से नीचे इकट्ठा हो जाता है बागीचे में। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान देख सकते हैं कि अगर आपने गटर लगाने हैं तो लगा सकते हैं। अगर पानी की कमी है आपके इलाके में तो उस वजह से गटर लगा सकते हैं, आपका बारिश का पानी सारा इकट्ठा हो जाएगा गटर की वजह से। और अगर आप नहीं चाहते हैं लगाने तो आप नहीं भी लगा सकते, ये आप पे डिपेंड है। सिर्फ इतना होगा कि इनको लगाएंगे तो बजट में महंगा पड़ेगा, अगर इनको नहीं लगाएंगे तो आपको छत और थोड़ा सस्ता पड़ सकता है। यही डिपेंड है आपके बजट पर, ये सब कुछ चीज़ें डिपेंड करती है। तो दोस्तों अब हम छत के पास आ गए हैं और ये देख लो, ये झालर है, ये फेशिया है, ये अलग से आती है मोटी चादर, और ये इसमें डिज़ाइन आता है, बहुत सारे डिज़ाइन आते हैं, अपने अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। इससे जो है छत की जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है देखने में। और ये हर जगह लगे हैं, वहाँ भी लगा है। और अंदर से इसमें गटर बने हैं कुछ इस तरह से, सामने आप देख सकते हैं सारा पानी इकट्ठा हो जाता है। और अब चलते हैं हम अंदर। ये हुई है इसमें जो बरामदा है उसमें ये आप देख सकते हैं ऊपर हमने यहाँ पर सपोर्ट के लिए पोल लगाए हैं जो कि सपोर्ट कर रहे हैं ऊपर अंदर छत के स्ट्रक्चर से अटैच है और नीचे लेंटर के ऊपर इसका वेट शिफ्ट हो रहा है। साइड में सीलिंग के लिए भी बरामदे की जो सीलिंग है उसमें भी प्रॉपर तरीके से चादर ही यूज़ हुई है, आप देख सकते हैं। और जो ये शीट है ये भी टाटा की है, इसमें भी आपको बहुत सारे वेराइटीज़ मिल जाएगी, कलर ऑप्शन बहुत सारे मिल जाएंगे। और अब आते हैं हम अंदर वाली साइड, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पिलर टू पिलर पाइपें लगी है इसमें स्ट्रक्चर को तैयार करने के लिए, जो नीचे बेसिक स्ट्रक्चर है उसको तैयार करने के लिए वो ये वाली पाइपें लगी है अपोलो की। ये चार बाय चार की पाइपें हैं और तीन बाय तीन, तीन बाय तीन की पाइपें इसमें यहाँ लगी है। ये सारी तीन बाय तीन की पाइपें हैं जिसमें चादरों को सपोर्ट मिला है और चादरों के जो नट्स हैं वो सारे इसी में आए हैं। और जो जॉइंट्स होते हैं उसका ध्यान देना सबसे इम्पोर्टेंट होता है। जो पिलर पर जॉइंट आता है आपका उसका ध्यान देना सबसे ज़रूरी होता है। वहाँ पर आपको ये जो आप देख रहे हैं एक्स्ट्रा लोहा, इन्हें बोलते हैं क्लिंट्स, क्लिंट्स लगाना ज़रूरी रहता है। ये हर जगह लगे हैं, यहाँ भी आप देख सकते हैं और इस पिलर पर भी आप देख सकते हैं क्लिंट्स लगी है। और मैं आपको एक जॉइंट दिखाता हूँ जहाँ पर ये क्लिंट्स लगी है।
ये यहाँ देख सकते हैं आप, जहाँ जहाँ जॉइंट है वहाँ पर एक्स्ट्रा लोहे की क्लिंट्स लगी हुई है। इससे क्या होता है, आपके छत को एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन मिलती है। जब स्नोफॉल हैवी हो जाता है तो छत पर वेट ज़्यादा हो जाता है, उस वजह से एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन मिलती है आपके छत को। और यहाँ पर ये चैनल लगे हैं कैंची तैयार करने के लिए। और ऊपर का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का है गैबल का। जो मिस्त्री इसको देख रहा है इस वीडियो को, उसको आइडिया हो गया होगा किस तरह का स्ट्रक्चर है। तो एक बार मैं आपको अराउंड लुक दे देता हूँ, चारों तरफ से दिखाता हूँ। तो चलो दोस्तों, हम इस कोने से शुरू करते हैं। आपने इसका अराउंड लुक देखा। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें एक बात और भी है जो मुझे अभी ध्यान में आई है, जो आपकी ये कैंची रहती है, जो आप ये कैंची देख रहे हैं, इसमें सपोर्ट देना बहुत ज़रूरी रहता है। इसमें कितनी कैंचियाँ? एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच कैंचियाँ हैं। और सपोर्ट देख सकते हैं, एक सपोर्ट यहाँ है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठा, सातवां, आठवां, आठ सपोर्ट इसमें लगे हैं। और एक सपोर्ट यहाँ से लगा है, नौ सपोर्ट, और यहाँ पर भी लगे दस सपोर्ट पूरे के पूरे एक कैंची को होल्ड करने के लिए लगे हैं। और हर कैंची में इतने सपोर्ट लगे हैं जिसकी वजह से आपका छत ना हवा की वजह से अगर ज़्यादा हवा चलती है लेफ़्ट साइड झुकेगा ना राइट साइड झुकेगा, और अगर इस पर वेट पड़ता है ना ही नीचे की ओर झुकेगा, और प्रॉपर उसी तरह से जैसे आपने बनाया है, बिल्ड किया है इसे, वैसे ही प्रॉपर तरीके से रहेगा। तो दोस्तों ये मेरे पास कुछ बचा हुआ मटेरियल है जिसमें कि ये Apollo pipes two by two, three by three और फोर बाई फोर यहाँ पर बची हुई है अलग अलग साइज़ की। सकते हैं आप ये पेच, जो ये पेच है ये एचपी के नट्स हैं और इन्हीं की डिमांड ज़्यादा रहती है। इसमें आप देख सकते हैं लिखा हुआ है एचपी। मैं आपको कोशिश करता हूँ दिखाने की। ये सारे एचपी के नट्स हैं, तो इन्हीं नट्स का यूज़ होता है। ये अलग अलग साइज़ के मिलते हैं, आपका मिस्त्री आपको इसके बारे में बता देगा। और यहाँ पर ये मेरे पास कुछ शीट्स भी बची हैं, ये जो मैंने ये देख सकते हैं टाटा ब्लू स्कोप शीट, जो कि ये जो शीट है ये आपके ये वाली शीट जो है ये यहाँ पर लगी है, ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर लगी है सीलिंग में। और ये जो प्लेन वाली शीट है, ये वाली शीट जो है ये साइडों में लगी है यहाँ पर।
जो ये ये वाली शीट है, ये छत में लगी है। कुछ मटेरियल बचा हुआ है जो कि मैंने यहाँ रखा है। और जिस फेशिया की मैं बात कर रहा था वो ये है, ये लगा है बाहर में झालर में। देखिए कितना मोटा है, आसानी से मुड़ेगा भी नहीं। और इसी में वाइट एंड रेड पेंट हुआ है, जिसकी वजह से लुक काफ़ी अच्छी आई है। ये बचा हुआ मटेरियल है, लोहा एक तरफ है, चादर एक तरफ है, जो कि इन फ्यूचर मेरे काम ही आएगा। और बाकी मैंने यहाँ पर देख सकते हैं आप पिलर जो कि कंक्रीट के दिए हैं, सिर्फ बीच में एक पिलर जो कि लोहे का बनाया है। तो दोस्तों आई होप आपको आज का वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। कोई और क्वेश्चन हो आपका इसके रिगार्डिंग तो ज़रूर बताइएगा। वहाँ देखिए दोस्तों, वहाँ भी क्लिंट्स लगी हुई है। सबसे इंपॉर्टेंट रहता है ये क्लिंट्स लगाना, हर जगह सपोर्ट के लिए इनको लगाना बहुत ज़रूरी रहता है। Thanks for watching, like share and subscribe, keep watching always my channel. जैसा कि आपको पता है, हिमाचल प्रदेश से मेरे चैनल पर क्रिकेट से रिलेटेड, बाइक राइडिंग से related, car drive, long drive and mountain trekking से रिलेटेड वीडियोज़ आती रहती हैं। तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें दोस्तों।